abdu rozik को हाथ में लोडेड पिस्टल लेना पड़ा भारी, मुंबई पुलिस ने दर्ज की शिकायत। बिग बॉस सोलह से सबका दिल जीतने वाले abdu rozik इन दिनों काफी लाइमलाइट में बने हुए हैं। हाल ही में abdu rozik ने मुंबई के अंधेरी में अपना रेस्टोरेंट burgir खोला है, जहां फराह खान, सोनू सूद, अर्चना गौतम और साजिद खान जैसे कई स्टार्स का मेला भी लगा। लेकिन हाल ही में abdu rozik मुश्किलों से घिर चुके हैं। दरअसल उनका एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें वो हाथों में पिस्टल लोड करते हुए नजर आए। उनके वायरल वीडियो को लेकर लोगों ने सवाल खड़े किए, साथ ही मुंबई पुलिस ने भी इसकी शिकायत की। abdu rozik के हाथ में ये बंदूक गोल्डन बॉयज के गार्ड ने पकड़ाई थी। दरअसल abdu rozik के रेस्टोरेंट में गोल्डन बॉयज सनी, नाना साहेब वांगचौरे और सनी गुज्जर भी आए थे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उनके बॉडीगार्ड ने abdu rozik को बंदूक दी थी। हालांकि बॉडीगार्ड के पास पिस्टल रखने का लाइसेंस है, लेकिन abdu rozik के हाथ में पिस्टल देख लोगों ने सवाल खड़े किए। साथ ही मुंबई पुलिस से इसकी शिकायत दर्ज कराते हुए बोला कि अगर ये गलती से चल जाती तो वहां मौजूद लोग घायल भी हो सकते थे। आपको बता दें कि ओशीवाड़ा में स्थित अब्दू के रेस्टोरेंट में काफी सेलेब्स भी मौजूद थे उस वक्त। मुंबई पुलिस ने abdu rozik के खिलाफ शिकायत दर्ज कर ली है। हालांकि इस मामले पर अभी तक abdu rozik या फिर उनकी टीम की तरफ से कोई भी रिएक्शन सामने नहीं आया है। वहीं कुछ सोशल मीडिया यूजर्स ने भी उन्हें आड़े हाथों लिया। एक यूजर ने कमेंट करते हुए लिखा, ये गोल्डन बॉयज के बॉडीगार्ड का लाइसेंस रद्द कर देना चाहिए। वहीं एक दूसरे यूजर ने कड़े एक्शन की मांग करते हुए लिखा, इसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। Long and short and show शुरू करेंगे abdu rozik. abdu rozik को लेकर खबरें ये भी आ रही है कि वो जल्द ही साजिद खान के साथ long and short and show शुरू कर सकते हैं। हालांकि अभी तक ये साफ नहीं हो पाया है कि उनका ये टीवी शो किस चैनल पर टेलीकास्ट किया जाएगा या फिर किस ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर आएगा। फिलहाल आपका abdu rozik के इस वीडियो पर क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।